इसमें से आपको फिगर से देखके जो ओड है उस पे आपको क्रॉस का निशान लगाना है तो यहाँ पे देखे टाइगर है यह राइनोसूरस है यह स्नेग है यह पोलर बीर है तो आपको इन में से क्या ओड लग रहा है तो इसमें ओड है क्या इनसेक्ट आपको इनसेक्ट में माना चाता है और ये सारे ही आनिमल्स हैं नो second is देखिए यहां पे सारे ही वेजिटेवल्स है बट ये एक क्या है ये भी एक इंसेक्ट है तो ये इसमें सब में odd है ठीक, next देखते हैं इसी तरीके से यहां पे देखिए ये एक क्या है fruit है, ये भी एक fruit है और ये भी एक fruit है लेकिन ये क्या है, एक flower है तो हम flower पे क्या करेंगे क्रॉस करेंगे, ये इन तीनों में मलब इन चारों में यही एक जो है, वो odd है next देखते है, ये देखिए यहां पे ये एक इंसेक्ट है ये भी एक इंसेक्ट है और एक butterfly भी एक insect है लेकिन यहाँ पर एक odd कौना गया है एक bird तो आपको इस पर cross लगाना है ओके the last one is यहाँ पर देखिए यह एक insect है ओके यह देखिए यह एक water animal है octopus यह भी एक water animal है और यह भी एक water animal है तो इसमें odd क्या है यह एक odd है ठीक है तो इस तरीके से यहाँ पर odd भूड़ना था जो की odd हमने do लिया है तो in this way your chapter is completed that's all for today thank you so much